Hello friends, welcome to Prep IAS. आप सभी का प्रेप IAS पे स्वागत है। फ्रेंड्स, इस सीरीज में हम लोग daily answer writing sessions conduct कर रहे हैं एंड सिस्टम कुछ इस तरह से है कि Monday to Saturday daily 11 AM पे हम लोग टू क्वेश्चंस पोस्ट करते हैं और ये क्वेश्चन बिलोंग करते हैं GS 1, 2, 3 and 4 से। कहाँ पे पोस्ट होते हैं क्वेश्चन? हमारे telegram channel पे एंड यूट्यूब कम्युनिटी पे। देखिए, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, उसके बाद नाइट में इनका डिस्कशन होता है। जहाँ तक संडे की बात है तो संडे को हम लोग Essay Writing सेशंस कंडक्ट करते हैं और इसी सीरीज में आज का जो सेशन है ये फिफ्टींथ Essay Writing सेशन है। अब देखिए, ये जो ऐसे आप अटेम्प्ट करते हैं, जो क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करते हैं, तो इन्हें पीयर इवेल्युएशन के लिए आप सबमिट कर सकते हैं। कहाँ पे? हमारा telegram channel है प्रेप IAS पीयर इवेल्युएशन, ठीक है। तो इस चैनल पे आप अपने आंसर्स पीयर इवेल्युएशन के लिए सबमिट कर सकते हैं और इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, India from British Raj to billionaires Raj, मतलब ब्रिटिश राज से अरबपति राज तक का भारत, ठीक है। ये स्टेटमेंट, ये टॉपिक आपको दिया गया है। हालाँकि शुरुआत में देखने में काफ़ी अजीब सा लग रहा होगा, काफ़ी लोग समझ नहीं पाएँगे, लेकिन एक बार अगर आपने इसका मीनिंग समझ लिया तो ये बहुत ही आसान टॉपिक है, स्टैटिक टॉपिक है, आपको दिक्कत नहीं आएगी इसकी डायमेंशन को ढूँढने में, और इससे रिलेटेड जो Current Affairs होते हैं वो मैक्सिमम लोगों को पता होते हैं, ठीक है। तो देखिए, इस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे को लिखते समय आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। देखिए, 1000 से 1200 वर्ड्स आपको दिए जाते हैं एक ऐसे को लिखने के लिए, और यूपीएससी आपको 90 मिनट्स प्रोवाइड करती है एक ऐसे के लिए। इसको आप दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। नंबर वन, 30 मिनट्स प्लस 60 मिनट्स। अब देखिए, अगर आपको 1000 वर्ड्स में ऐसे लिखना हो तो उसके लिए 1 आवर मोर देन इनफ होता है, 60 मिनट्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, आप आराम से उसमें ऐसे लिख लोगे, लेकिन उसके बावजूद भी आपको 30 एक्स्ट्रा मिनट्स दिए जाते हैं। इसका एक पर्पज़ है, वो पर्पज़ ये है कि ताकि आप अच्छे से जो टॉपिक आपको दिया हुआ है ना, इसकी ब्रेन स्टॉर्मिंग कर लीजिए, एनालिसिस कर लीजिए, क्या-क्या डिफरेंट डायमेंशंस हैं, क्या डिफरेंट पार्ट्स होंगे, क्या करंट अफेयर आप इंक्लूड करोगे, क्या आपका इंट्रोडक्शन होगा, कौन सा कोटेशन आप यूज़ करोगे, किस तरह से आप एंड करोगे, क्या एनेक्डोट वगैरह होगा, इन सब चीज़ों को आप कब डिसाइड करते हो? शुरू के 30 मिनट में, ठीक है। तो देखिए यही तरीका होता है ऐसे लिखने का, और इसी को मैं आपको एडवाइस करूंगा कि इसी को आप भी फॉलो कीजिए। देखिए 30 मिनट में आप जितना हार्ड वर्क करेंगे, यूपीएससी आपको रफ पेजेस देती है, ऐसे में पीछे दिया होगा, तो उसका आपको प्रॉपर यूटिलाइजेशन करना है, ठीक है। जितना अच्छे से आप 30 मिनट को यूटिलाइज करेंगे उतने ही अच्छे आपके मार्क्स आएंगे। क्यों? क्योंकि जो आपका ऐसे का स्ट्रक्चर होगा, जो फ्लो होगा, वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। किस तरह से दो पैराग्राफ के बीच में लिंक होगा, ये किस तरह से आप अच्छे से कर सकते हैं जब आप 30 मिनट्स को अच्छे से यूज करेंगे, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और अभी इन सेशन में जब आप प्रैक्टिस भी करते हैं तब भी आपकी स्ट्रेटजी यही होनी चाहिए, 30 मिनट्स प्लस 60 मिनट्स, ठीक है। चलिए ये तो हो गया स्ट्रेटजी। अब आते हैं इस टॉपिक के ऊपर। देखिए ब्रिटिश राज एक ये कीवर्ड है, एक कीवर्ड क्या है? अरबपति, बिलियनेयर्स राज। अब देखिए 1947 से पहले इतनी बड़ी पॉपुलेशन पे कुछ ब्रिटिश लोगों का राज था, मानते हो इस बात को? और अगर हम आज की बात देखें तो वही चीज़ हमको दिखाई देती है कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन है लेकिन उस पर किसका कंट्रोल देखने को मिलता है? कुछ अरबपति लोग हैं, बिलियनेयर्स हैं, जो हमें आज की डेट में देखने को मिलते हैं। मतलब ये टॉपिक क्या कह रहा है? ये टॉपिक बात कर रहा है इकोनॉमिक इनइक्वलिटी की, आर्थिक असमानता की, कि आज़ादी के इतने सालों के बाद भी, आज़ादी के इतने सालों के बाद भी क्या चीज़ देखने को मिलती है? इकोनॉमिक इनइक्वलिटी। और उससे क्या हुआ है? कुछ चंद अरबपति हमारे ऊपर आके बैठ गए हैं, बिलियनेयर्स राज जो है वो हो गया है। तो देखिए सिंपल सा टॉपिक पूछा गया है इकोनॉमिक इनइक्वलिटी के ऊपर। हालांकि स्टेटमेंट थोड़ा अजीब सा है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे तो ये चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। अब देखिए इकोनॉमिक इनइक्वलिटी क्या होती है? जब वेल्थ और इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर नहीं होता है, यूनिफॉर्म नहीं होता है, स्क्यूड होता है, ठीक है, असमान होता है, तो उससे इकोनॉमिक इनइक्वलिटी जनरेट होती है, ठीक है। और इसी पे आपको ये ऐसे लिखना है। तो देखिए अब क्या इसकी डिफरेंट डायमेंशन हो सकती हैं, इसको एक बार देख लेते हैं क्या स्ट्रक्चर होगा, क्योंकि कंटेंट तो बहुत आसान है, आपको दिक्कत नहीं आएगी कंटेंट में, ठीक है। तो चलो बढ़ते हैं इसके स्ट्रक्चर की तरफ। देखिए आपके सामने इसका स्ट्रक्चर है। सबसे पहले आप इंट्रोड्यूस करेंगे, और देखिए जो इंट्रोडक्शन है ना, उसमें ये थीम एकदम से क्लियर हो जानी चाहिए कि किस तरह से इंडिया में आपको इकोनॉमिक इनइक्वलिटी देखने को मिलती है। और देखिए बात हो रही है यहाँ पे बिलियनेयर्स राज की, तो ये चीज़ भी वहाँ पे आनी चाहिए। अगर ये कीवर्ड नहीं आएगा इट मीन्स इतने अच्छे मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। अब देखिए इंडिया की आप बात कर रहे हो तो लगे हाथ ये भी बता दीजिए कि ये जो फिनोमिना हो रहा है ये क्या इंडिया स्पेसिफिक ही है क्या, या कहीं और भी हो रहा है, तो वर्ल्ड लेवल पे क्या सिचुएशन है ये भी आप बता दीजिए। तो जो क्वेश्चन की डिमांड है वो आपने यहाँ पे फुलफिल कर दी, लेकिन, लेकिन अब आपको ना उसको अच्छे से एक्सप्लेन करना होगा, जैसे कि भाई क्या कारण है, क्या कॉजेज हैं किस चीज़ के, इनकम इनइक्वालिटी के, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी के क्या कारण हैं ये आपको बताने होंगे, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं ये आप बता दीजिए। और देखिए कॉन्सिक्वेंसेस अच्छे तो होंगे नहीं, आप भी मानते हैं, एंड जो गवर्नमेंट है वो कुछ ना कुछ तो कर ही रही होगी, तो वो बताइए कि भाई गवर्नमेंट क्या मेजर्स ले रही है। तो जो पॉलिसीज स्कीम आप पढ़ते हैं उनको आपको यहाँ पे, अ, फिट करना होगा। आप चाहें तो कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन भी यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए गवर्नमेंट जो कर रही है वो 100% सही तो होगा नहीं, कुछ गैप्स उसमें होंगे। अगर गवर्नमेंट हर चीज़ अच्छा करती तो फिर तो ये जो इनकम इनइक्वलिटी है जीरो हो जाती, पर ऐसा नहीं है। इट मीन्स आपको कुछ और सोल्यूशन भी सजेस्ट करने होंगे जिसको हमें यूज़ करना चाहिए, और सबसे एंड में आपको कंक्लूड करना होगा, ठीक है। तो स्ट्रेट फॉरवर्ड ये क्वेश्चन है, केवल इसको समझना थोड़ा डिफिकल्ट था, लेकिन एक बार अगर आप समझ लेंगे उसके बाद इसको अटेम्प्ट करना काफ़ी आसान है। और देखिए कोशिश कीजिएगा कि हर पैराग्राफ के बीच में लिंक होना चाहिए, और वो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं जिस तरह से फ्लो है। पहले आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, फिर आप ग्लोबल लेवल पे जा रहे हैं, फिर इसके कॉजेज बता रहे हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस बता रहे हैं, मेजर्स बता रहे हैं और क्या हमें करना चाहिए। तो ये होता है प्रॉपर स्ट्रक्चर। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सॉल्यूशंस आप पहले बता रहे हो और कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेस आप बाद में बता रहे हो, तो वो स्ट्रक्चर अच्छा स्ट्रक्चर नहीं होगा, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, अब हम वन बाय वन इन सारे पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। और देखिए यहाँ पे बात हो रही है इनकम इनइक्वलिटी की, तो अगर इसमें आप कुछ डाटा कुछ फैक्ट से एक्सप्लेन नहीं करोगे तो मज़ा बिल्कुल भी नहीं आएगा। ये क्वेश्चन की डिमांड है और इसीलिए करंट अफेयर्स है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि ए फोर शीट पेपर बना लीजिए करंट अफेयर के लिए, और जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपको लगते हैं उनको नोट कीजिए और डेली उनको रिवाइज करिए ताकि वो चीज़ें आपको याद रहे। अगर डेली नहीं कर पा रहे हैं तो वीक में एक बार कर लो, ठीक है। तो प्रॉपर रिवीजन होना बहुत ज़रूरी है।
अब देखिए, जब हम इनइक्वलिटी की बात करते हैं तो ऑक्सफाम रिपोर्ट हमारे सामने आती है और उसी से ना आप इंट्रोडक्शन कर सकते हो। बहुत ही शानदार रिपोर्ट है और जो क्वेश्चन की जो थीम है उसको आप आराम से यहाँ पे एड्रेस कर लोगे। देखिए क्या कहा गया है कि 2017 में जो रिचेस्ट 1% थे इंडिया में, they acquired 73% of total wealth, और जो 99% है उनको कितना मिला, जस्ट 27%। तो आपने दिखा दिया ना कि भाई 2017 की रिपोर्ट है, आज की डेट में किस तरह से इनइक्वलिटी जो है वो फैली हुई है, बता दिया आपने। और कहा हुआ है कि 2017 में जो पुअरेस्ट हाफ है, 67 करोड़ जो इंडियंस हैं उनकी वेल्थ में केवल 1% का इजाफा होता है, केवल 1% का हाइक होता है। तो आप फिर से अपने पॉइंट को रीइंफोर्स कर रहे हो, ठीक है। ये तो था 17 की रिपोर्ट। अगर आपको 19 की पता हो तो उसको भी लिख सकते हो कि टॉप 10% 77 नेशनल वेल्थ उनके पास है, 77%। तो जो क्वेश्चन की डिमांड है वो इन दो डाटा से आप आराम से बता पा रहे हो, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए अब देखिए, जब आप बात करते हो इनकम इनइक्वलिटी की तो जीनी कोफिशिएंट आपने पढ़ा होगा जी एस टी में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी वैल्यू 0 से 1 के बीच में होती है। अगर 0 है मीन्स हर चीज़ इक्वल है, अगर 1 है तो हर चीज़ अनइक्वल है, आप इस तरह से समझ लो, ठीक है। तो 2017 में जीनी कोफिशिएंट ऑफ वेल्थ वो कितना था, point eight three, point eight three था, मतलब काफी ज्यादा इनइक्वलिटी जो है फैली हुई है, ठीक है। तो फिर से आप अपने जो पॉइंट को रीइंफोर्स कर रहे हो, ठीक है। तो इससे समझ में आता है कि इंडिया में कितनी इकोनॉमिक इनइक्वलिटी है और इसका मतलब क्या होता है ये बता दो, जो मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। अब देखिए ये जो टॉपिक आपको दिया हुआ है ना, ये बेसिकली एक रिसर्च पेपर था थॉमस पिकेटी का और उसका टाइटल भी यही था और डायरेक्ट वो टाइटल यहाँ पे चिपका दिया गया है, ठीक है। तो अगर आपको पता है तो उसको भी आप लिख सकते हो। बेसिकली इस पेपर में इन्होंने क्या कहा था कि 1922 जब इनकम टैक्स एक्ट जो है वो पास किया गया था, उसका पर्पस क्या था, इक्वलिटी को लाना। लेकिन उसके बावजूद भी आज की डेट में इंडिया में सबसे ज़्यादा इनकम इनइक्वलिटी देखने को मिलती है, ठीक है। तो समझ गए क्वेश्चन की डिमांड किस तरह से एड्रेस कर रहे हो। और फिर आप एक क्वेश्चन पोज करेंगे कि is India becoming a billionaires Raj, ठीक है। तो आपने ये क्वेश्चन यहाँ पे पोज कर दिया है, आप एक क्वेश्चन क्रिएट कर रहे हो तो एक तरह का इंटरेस्ट आप डेवलप कर रहे हो, तो जो भी एग्जामिनर आपकी आंसर शीट चेक करेगा उसको काफी इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि एक क्वेश्चन आपने रेज किया है, ठीक है। हो गया ये, आगे बढ़े। चलिए अब देखिए इसके बाद आप क्या करिए, जो इंडिया के डिफरेंट इकोनॉमिक मॉडल्स रहे हैं उनको बता दीजिए। जैसे कि शुरुआत में जवाहरलाल नेहरू, वो उनका विजन क्या था कि इंडिया एक सोशलिस्ट रिपब्लिक बने, ठीक है। उसके बाद करंट में हम कैपिटलिस्ट लाइन पे हैं, ठीक है। तो बहुत ही लॉन्ग जर्नी जो है हमने, आ, उसको तय किया है, लेकिन इसके बावजूद भी, इसके बावजूद भी काफ़ी सारा गैप जो है वो देखने को मिलता है। और फिर ये क्वेश्चन क्रिएट होता है कि क्या हम वेलफेयर स्टेट हैं क्या, ठीक है, क्या हम जो वेलफेयर स्टेट है उसको अच्छे से हम रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा कर पा रहे हैं क्या, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये सब चीज़ें आपको बतानी होंगी कि भाई इसका मतलब क्या होता है, क्या डिफरेंट डाटा है, फैक्ट है, क्या हमारे इकोनॉमिक मॉडल्स रहे हैं, ठीक है। तो इससे आप एक तरह का इंटरेस्ट जो है डेवलप करेंगे जो एग्जामिनर आपकी आंसर शीट चेक कर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आप एक पैराग्राफ लिखिए कि ये जितना भी डाटा बताया गया है ये इंडिया स्पेसिफिक है, तो क्या इनकम इनइक्वलिटी केवल इंडिया के केस में ही है या पूरे वर्ल्ड में हमें ये चीज़ देखने को मिलती है। तो जो ऑक्सफाम रिपोर्ट है वर्ल्ड लेवल पे वो भी आप यहाँ पे बता सकते हैं, और सेम फिगर आपको मिलेगा कि richest 1% in the world more than double the wealth of 6.9 billion people combined, उन सबको कंबाइन कर लो, उसकी डबल वेल्थ केवल 1% लोगों के पास है। तो फिर से वो जो पॉइंट है उसको आप रीइंफोर्स कर रहे हो, ठीक है। तो अब आप एक और छोटा सा पैराग्राफ लिखेंगे कि ये जो इशू है इनकम इनइक्वलिटी का, ठीक है, इसका इन डेप्थ एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है कि क्या इसके कॉजेज हैं, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं, क्या मेजर्स लिए गए हैं और क्या मेजर्स हमको लेने चाहिए। Let us discuss about all these. तो इस तरह से आपको एक पैराग्राफ लिखना होगा ताकि आप बता दो एग्जामिनर को कि क्या-क्या पॉइंट्स आपके ऐसे में आने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले आप लिखेंगे कॉजेज। तो देखिए 1991 के रिफॉर्म्स, रिफॉर्म्स आने के बाद ये जो इनकम इनइक्वलिटी है ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। अक्सर लोग उल्टा सोचते हैं, ठीक है। देखिए अगर मार्केट रेगुलेटेड नहीं होगा, ठीक है, अगर मार्केट जो है रेगुलेटेड नहीं होगा तो जो वेल्थ है उसका कंसंट्रेशन जो है वो केवल कुछ ही हाथों में हो जाएगा। आज आप देख लीजिए हम अंबानी अदानी की बात करते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। तो बेसिकली जो मार्केट फोर्सेज हैं उनको प्रमोट किया जा रहा है, जो गवर्नमेंट का रेगुलेशन है वो कम होता जा रहा है, इस वजह से जो इनइक्वलिटी है वो बढ़ती जा रही है। देन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, देखिए इससे क्या होता है, आईटी से जो आपकी प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ती है, ठीक है। जिनके पास स्किल सेट है उनको हाई सैलरी जॉब मिलेगी, लेकिन जिनके पास नहीं है उनको काफ़ी कम सैलरी वाली जॉब मिलेगी। वैसे तो जॉब मिलती ही नहीं है, लेकिन मिलेगी भी सही तो काफ़ी कम सैलरी की जॉब मिलेगी। तो इससे जो गैप है वो और बढ़ता चला जाता है।
और अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को क्लब कर लीजिए कि जितनी ज़्यादा ट्रेड होगी, जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वगैरह होगा, फाइनेंशियल फ्लो होगा, तो उसमें क्या होगा, हाई इनकम जो जॉब्स हैं वो ज़्यादा क्रिएट होती हैं और फर्दर जो गैप है वो इंक्रीज होता है। देन जो बिजनेसमैन है, जो एलिट्स हैं, वो क्या करेंगे, उनके पास मनी पावर है, उनके पास मसल पावर है, तो वो क्या करते हैं, वो पावर को कैप्चर कर लेते हैं। आप देख लीजिए कि कितने करोड़पति आपको लोकसभा राज्यसभा में देखने को मिलेंगे, कितने बिजनेसमैन हैं जो वहाँ पे हैं, कितने लोग डोनेशन देते हैं। पर्पस क्या है, ताकि अपने इंटरेस्ट को फुलफिल कर सकें। तो जो पॉलिसी उनको सूट करेगी वही पॉलिसी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और क्या कॉजेज हैं इनकम इनइक्वलिटी का? अनएम्प्लॉयमेंट, लोगों के पास नौकरी नहीं है, जब नौकरी नहीं होगी तो पैसा कहाँ से आएगा? पॉवर्टी, लोग गरीब हैं, तो इन सब के जो करंट अफेयर हैं वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। देन हाई टैक्स रेट, देखिए टैक्स रेट ज़्यादा होगी तो टैक्स अवॉइडेंस, टैक्स इवेजन वगैरह बढ़ते हैं, और लॉस किसका होता है, गवर्नमेंट का लॉस होता है। जिनके पास ज़्यादा पैसा है वो बहुत कम टैक्स देंगे, ठीक है। तो इससे ये गैप फर्दर इंक्रीज होता चला जाता है। समझ में आ रही है इतनी बात? बढ़े आगे चलिए। इनफॉर्मल इकोनॉमी, देखिए 90% से ज़्यादा जो हमारी वर्कफोर्स है वो इनफॉर्मल सेक्टर में काम करती है, जैसे कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वगैरह हो गया। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सैलरी आपको कम मिलेगी, सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स वगैरह नहीं होते हैं, ठीक है। और अगर आप सैलरी को कंपेयर करें फॉर्मल वर्सेस इनफॉर्मल, तो इनफॉर्मल की सैलरी काफ़ी कम होती है। और देखिए इनफॉर्मल में आपको रेगुलर वर्क नहीं मिलेगा, साल में हो सकता है कि छः महीने आपको काम मिल रहा हो, तो ये भी एक इशू है। रीजनल डिस्पैरिटी, देखिए अगर आप महाराष्ट्र को कंपेयर करिए झारखंड से या बिहार से, तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से रीजनल डिस्पैरिटी इंडिया में देखने को मिलती है। जो हमारे स्टेट्स हैं उनमें एक तरह का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है रिसोर्सेज का एंड अपॉर्चुनिटी का, और ये भी एक कारण है इनकम इनइक्वलिटी को बढ़ाने का। देन स्क्यूड ग्रोथ, देखिए मैक्सिमम पॉपुलेशन किसमें काम करती है, एग्रीकल्चर सेक्टर में, लेकिन उसकी ग्रोथ काफ़ी कम है। और जो सबसे ज़्यादा ग्रोथ वाला सेक्टर है वो कौन सा है, सर्विस सेक्टर, लेकिन वो काफ़ी कम पॉपुलेशन को एम्प्लॉय करता है। तो आप समझ पा रहे हैं कि किस तरह से, किस तरह से वो सेक्टर जहाँ पे कम लोग हैं उसकी ग्रोथ ज़्यादा हो रही है, मतलब वहाँ पे सैलरी ज़्यादा होगी, और वो सेक्टर जहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे ग्रोथ बहुत कम है, मतलब वहाँ पे सैलरी काफ़ी कम होगी। डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट सुना होगा ना आपने इसके बारे में, ठीक है। तो ये सब पॉइंट आपको यहाँ पे लिखने होंगे, ठीक है। देन एग्रीकल्चर सेक्टर जो कि लगभग 50% पॉपुलेशन को एम्प्लॉय करता है, उसकी ग्रोथ काफ़ी कम है, प्रॉफिट नहीं होता है, यील्ड जो है वो कम होती जा रही है, स्टेगनेटेड है, ठीक है, क्रॉप फेलियर वगैरह होता है, पोस्ट हार्वेस्ट डैमेज वगैरह होते हैं, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन करनी होगी। इसके अलावा आप बात कर सकते हो जेंडर वेज गैप की, और जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है उसकी भी आप यहाँ पे बात कर सकते हो कि अगर देखिए जो मेल है और फीमेल है तो उनमें काफ़ी, उनकी सैलरी में काफ़ी डिफरेंस होता है, ठीक है, और ये भी एक कारण बनता है इनकम इनइक्वलिटी का, ठीक है। तो कॉजेज हमने यहाँ पे बता दिए, अब आएगा कॉन्सिक्वेंसेस। तो भाई अगर आपके हाथ में पैसा कम है, पैसा कम है तो देखिए ऑब्वियसली बात है कि आपको हेल्थ अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, आपको एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, और इससे क्या होगा, जो आपका ट्रू पोटेंशियल है आप उसको रियलाइज नहीं कर पाओगे। और ये किसका लॉस है, ये नेशन का लॉस है, ये नेशन का लॉस है। और देखिए जो डेमोग्राफिक डिविडेंड की हम बात करते हैं, अगर आप उसको सही से यूटिलाइज नहीं करोगे तो क्या होगा, वो डिजास्टर बन जाएगा, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा इनइक्वलिटी होगी, डिजास्टर होने के चांसेस उतने ज़्यादा हैं। क्यों? क्योंकि जो पोटेंशियल है उसको हम सही से यूज नहीं कर रहे हैं। और देखिए जब पोटेंशियल आपका सही से यूज नहीं होगा तो इन्वेस्टमेंट भी आपका कम आएगा, ठीक है, समझ पा रहे हो। अब देखिए कुछ सेक्शन ऐसे हैं जिनके पास काफ़ी पैसा है, कुछ सेक्शन ऐसा है जिसके पास काफ़ी कम पैसा है, और मोस्टली जो बैकवर्ड सेक्शन होता है वो इस कैटेगरी में आता है, तो वो और पीछे होते चले जाते हैं, ठीक है, वो और पीछे होते चले जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो चॉइसेस अवेलेबल हैं वो कम हो जाएंगी। देखिए मान लो कोई इंडिविजुअल है जो ड्राइंग काफ़ी अच्छी करते हैं, पेंटिंग काफ़ी अच्छी बनाते हैं, लेकिन उसमें सैलरी अच्छी नहीं मिलती है। सैलरी कहाँ पे मिलती है भाई, आप डॉक्टर बनो, आप इंजीनियर बनो, तो जो पेरेंट्स है वो आपको क्या बोलेंगे, यार इसमें क्या रखा है, डॉक्टर बन, इंजीनियर बन। तो जो आपकी चॉइसेस हैं वो कम होती चली जाती हैं, ठीक है। बढ़े आगे, damage trust and social cohesion. भाई देखो अगर इनकम इनइक्वलिटी ज़्यादा होगी तो जो गवर्नमेंट पे ट्रस्ट है वो कम हो जाएगा, इससे क्या होंगे, कॉन्फ्लिक्ट वगैरह हो जाएंगे। एग्जाम्पल आपके सामने है अरब स्प्रिंग, ठीक है, यहाँ पे क्या था, करप्शन के अगेंस्ट, ठीक है, काफ़ी बड़ा ये एक तरह का, एक तरह का मूवमेंट था, ठीक है। पैसा कम है, नौकरी आपके पास है नहीं, हेल्थ एजुकेशन आपके पास नहीं है, तो जो इंडिकेटर्स हैं डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स जैसे कि infant mortality rate, maternal mortality rate, ये काफ़ी कम हो जाएंगे, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, और क्या होगा, देखिए रीजनल इम्बैलेंसेस, आप कंपेयर करो महाराष्ट्र या मुंबई को, आप कंपेयर करो, आप इसको रायपुर से कर लो, डिफरेंस देखने को मिलता ही नहीं मिलता, मतलब महाराष्ट्र वर्सेस, ठीक है। इसका मतलब जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है वो भी इससे एक तरह का उस पर गलत इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। देन कॉन्स्टिट्यूशनल आइडिया, आप जो हमारा संविधान है उसको बीच में ले आइए। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है, equality of status and opportunity, preamble, समझ में आ रहा है, तो ये उसका वायलेशन है, ठीक है। तो ये सब इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो जाएंगे। बढ़े आगे, तो कॉजेज हमने देख लिए, कॉन्सिक्वेंसेस हमने देख लिए, अब आपको वो सोल्यूशन बताने होंगे जो गवर्नमेंट कर रही है। तो जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, जैसे कि जनधन हो गया, आधार हो गया, उसको बता दीजिए। पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स जैसे कि मनरेगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ट्राई कर रही है कि पॉवर्टी जो है वो ख़त्म हो, लोगों को एम्प्लॉयमेंट वगैरह मिले, जो लीकेज वगैरह होते थे सब्सिडी में वो सब ना हो। आप डीबीटी की बात कर सकते हैं, लेबर रिफॉर्म्स लाए जा रहे हैं, टैक्स की एफिशिएंसी को बढ़ाया जा रहा है, उसके जो इनिशिएटिव हैं कि सहज फॉर्म्स वगैरह, आयकर सेतु, इनके बारे में आप बात कर सकते हो। ब्लैक मनी को कम करने के लिए जो एक्ट है वो आप बता सकते हो, आप जीएसटी को यहाँ पे बता सकते हो, डीमोनेटाइजेशन है, और बहुत सारे इनिशिएटिव है, make in India, skill India, Kaushal Vikas Yojana, startup India, stand up India. इनका पर्पस क्या है कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो है वो क्रिएट हो, जो, जो क्या बोलते हैं पॉवर्टी है वो कम हो। यहाँ पे आप भारत माला, सागर माला, इन सब की भी बात कर सकते हो। इनका पर्पस क्या है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूव किया जाए, लोगों को नौकरी वगैरह मिलेगी, जो रीजनल डिस्पैरिटी है वो कम हो जाएगी, ठीक है। इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की आप बात कर सकते हो। तो काफ़ी कुछ है आपके पास यहाँ पे लिखने के लिए, ठीक है। मैं केवल आपको एक डायरेक्शन दे रहा हूँ, ठीक है, डायरेक्शन दे रहा हूँ, उसके हिसाब से आप, अ, अपने जो भी आपकी नॉलेज है उसको लिख सकते हो। हमने बात की थी एग्रीकल्चर सेक्टर की, तो उसमें गवर्नमेंट क्या कर रही है, अ, कृषि सिंचाई योजना हो गया, संपदा हो गया, ठीक है, अ, फार्मर की इनकम को डबल करने की बात हो, हो रही है, तो वो सब पॉइंट आपको यहाँ पे लिखने पड़ेंगे। लेकिन अब सवाल उठता है कि क्या ये पॉइंट सफिशिएंट हैं, क्या ये मेजर सफिशिएंट हैं, या और भी कुछ करने की ज़रूरत है, तो वो आपको बताना होगा। तो देखिए, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, जो फंडामेंटल राइट्स हैं, इक्वलिटी, उनको हमको अच्छे से इन्फोर्स करना होगा। हेल्थ, एजुकेशन, इन सेक्टर में हमको ज़्यादा फोकस करना होगा। जो फॉर्मल सेक्टर है वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो इनफॉर्मल सेक्टर है, जो कैजुअल वर्कफोर्स है, उनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट वगैरह हमको देने होंगे, ठीक है। हम बात करते हैं जेंडर गैप की, उसको हमको रिड्यूस करना होगा, लोगों का एटीट्यूड हमको चेंज करना होगा, बिहेवियरल चेंजेस लाने होंगे, ठीक है, बिहेवियरल चेंजेस लाने होंगे, ठीक है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इन सब की बात आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। जो बैकवर्ड सेक्शंस हैं, जो माइनॉरिटीज हैं, उनको भी हमको मेन स्ट्रीम में लाना होगा, ठीक है। अक्सर क्या होता है वो लोग पीछे रह जाते हैं, तो अफर्मेटिव एक्शन लेना होगा। आप रिजर्वेशन की बात कर सकते हो वुमेन के लिए, जो बैकवर्ड सेक्शन है उन, उनके लिए बात कर सकते हो, ठीक है।
आप प्रोग्रेसिव टैक्सेशन की बात कर सकते हो कि भाई जो प्रॉपर्टी टैक्स है वो बढ़ाया जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आप बात कर सकते हो। आप बात कर सकते हो कि जो टैक्स इवेजन है, टैक्स अवॉइडेंस है, वो कम से कम होना चाहिए, ठीक है, उस पर कंट्रोल करना चाहिए। एम्प्लॉयमेंट कहाँ मिलता है? जो लेबर इंटेंसिव, अ, सेक्टर है वहाँ पे ज़्यादा लोग जो हैं वो एम्प्लॉयमेंट पा सकते हैं, तो उनको हमको प्रमोट करना चाहिए, ठीक है। देन जो गवर्नमेंट की वेलफेयर स्कीम्स है उनकी टारगेटिंग अच्छी होनी चाहिए, जो डीबीटी है उसको और स्ट्रेंथन किया जाना चाहिए, ठीक है। समझ में आ रहा है? तो ये सब पॉइंट आप लिख सकते हैं कि क्या हमें फर्दर मेजर्स लेने चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद आपको कंक्लूड कर देना होगा और देखिए यहाँ पे कुछ आपको लॉन्ग टर्म सोल्यूशन देना है। तो देखिए इनकम इनइक्वलिटी मतलब सोसाइटी में कुछ सेक्शन ऐसे हैं जिनके पास काफ़ी पैसा है, कुछ ऐसे हैं जिन-, जिनके पास बहुत कम पैसा है। तो आप यहाँ पे इफेक्टिव एंड इंक्लूसिव गवर्नेंस की बात कर सकते हैं, ठीक है। इफेक्टिव एंड इंक्लूसिव गवर्नेंस मतलब सोसाइटी में जितने भी, अ, लोग हैं उन सबको आपको इंक्लूड करना होगा, ठीक है, ताकि एक जस्ट वर्ल्ड आपको मिल जाए, ठीक है। जितने भी नेशनल पॉलिसीज होती हैं, इंटरनेशनल एग्रीमेंट होते हैं, उनका प्रिंसिपल ही यही होना चाहिए कि आप इनइक्वलिटी को कम करेंगे, ठीक है। तो आप जो लॉन्ग टर्म सोल्यूशन है यहाँ पे दे सकते हैं। और जब आप बात करते हैं इफेक्टिव एंड इंक्लूसिव गवर्नेंस की, तो ये क्यों इंपॉर्टेंट है? To ensure that governments and institutions represent citizens rather than organises business interest, ठीक है। तो देखिए बिजनेस इंटरेस्ट जो है उससे ज़्यादा जो सिटीजन्स हैं उन पे आपको ध्यान देना चाहिए, ठीक है, अच्छे से रेगुलेट वगैरह करना चाहिए। इफेक्टिव एंड इंक्लूसिव गवर्नेंस की आप यहाँ पे बात करेंगे तो ये लॉन्ग टर्म सोल्यूशन हो जाएगा कि जो ये एक गाइडिंग प्रिंसिपल होना चाहिए, ठीक है, and effective and inclusive governance की आपको यहाँ पे बात करनी होगी। तो देखिए इसी के साथ ये जो हमारा एसे का टॉपिक है ये यहाँ पे एंड होता है। और देखिए, अ, हमारा सेकंड सेगमेंट होता है जहाँ पे हम एक लर्नर की आंसर शीट को डिस्कस करते हैं, लेकिन आप में से किसी ने भी ऐसे को अटेम्प्ट नहीं किया है तो वो सेगमेंट हम आज नहीं कर पाएंगे। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम जब आप लोग करेंगे तो फिर हम उसको फिर से कंटिन्यू कर लेंगे। देखिए अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में या फिर चैट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली, अ, सबका रिप्लाई करूंगा। तो इसी के साथ हमारा जो आज का सेशन है इसको हम कंक्लूड करते हैं। अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए और हमारे इनिशिएटिव को, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए ताकि मैक्सिमम लोग इससे जुड़ सकें। तो ठीक है फ्रेंड्स, हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए all the best, good bye.